हेलो बच्चों, तो अभी सिंपल इक्वेशंस का क्वेश्चन आपका वन, ये होगा वन, ओके। तो one A to D, okay, one A to D exercise 4.3, exercise 4.3 का है ये सॉल्यूशन, ओके, chapter 4। तो स्टार्ट करते हैं। तो इसको थोड़ा पहले अलाइन कर दें, ओके। तो यहाँ पे आपका मेनली ये जो चैप्टर है ट्रांसपोजिंग, ओके, एक साइड से, एक इक्वेशन के एक साइड से दूसरे साइड में जब नंबर स्विच होता है तो क्या होता है उसके ऊपर ही आपका बेस्ड है। तो इसको अभी सॉल्व करते हैं। सॉल्व द इक्वेशंस जैसे दिया है, तो अभी क्या करेंगे, पहले इक्वेशंस को लिखते हैं। Two I plus five by two is equal to thirty seven by two, okay. तो ट्रांसपोजिंग में क्या होता है, transposing, okay, transposing, transposing, transposing में क्या होता है, जो इस साइड में है, लेफ्ट से राइट आए या राइट से लेफ्ट जाए, तो उस केस में उसका साइन बदल जाता है। यहाँ प्लस है, इस तरफ आ जाएगा वो तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। पहले हम दोनों साइड से डिडक्ट करते थे, या प्लस है तो हम डिडक्ट करते थे, माइनस है तो ऐड करते थे, दोनों साइड में करना पड़ता था, तो एक स्टेप बढ़ जाता था। वो एक स्टेप को घटाने के लिए आपको ये चीज बताया जा रहा है। तो इसमें क्या है, ट्रांसपोजिंग वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, जिससे कि आपका, जैसे इस केस में आप ले लीजिए, यहाँ पे जैसे है plus four by two, okay, plus four by two, plus four by two अगर इस साइड में आ जाएगा तो माइनस फाइव बाई टू है, सॉरी फाइव बाई टू हो जाएगा, माइनस फाइव बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा मोटा वाला ले लेते हैं। अभी क्या करना है, तो पहले स्टेप में हम लिखेंगे by using transposing method, by using, okay, by using transposing method two I is equal to thirty seven by two minus five by two, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा आपका, ये इसको सिंप्लीफाई कर देंगे। सिंप्लीफाई करने से क्या हो जाएगा, टू आई रहने दीजिए, अभी इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो टू नीचे कॉमन है, ठीक है, दोनों सेम है, तो नीचे टू आ जाएगा, सिर्फ ऊपर ऊपर से माइनस हो जाएगा। तो थर्टी सेवन माइनस फाइव कितना हो जाता है, थर्टी टू। अब थर्टी टू डिवाइडेड बाई टू बहुत ईजी है, सिक्सटीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ये सिक्सटीन बन गया। तो फाइनली क्या बन गया, two y is equal to sixteen, okay.
तभी y को टू के साथ से अलग करना, मतलब टू से को अलग करना y से, तो क्या करना पड़ेगा, फिर आपको लिखना है divide two to both side of the equation, to both side of the equation, of the equation, ठीक है, आप लिख दीजिएगा। तो अभी क्या करना है, जैसे बोथ साइड में आपका टू ये करना है, तो two by two y is equal to कितना होगा, सिक्सटीन बाई टू, इस साइड में भी तो टू आएगा, तो ये तो खत्म हो गया, तो बचा y, और सिक्सटीन बाई टू क्या होगा, डिवाइड होने के बाद बचा एट, तो फाइनली क्या हुआ, y is equal to eight, answer आ गया। ठीक है, ये ट्रांसपोजिंग मेथड आपको यूज करना है, सेम वे दूसरे में भी सेम तरीके से करना है। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन दिया है five T plus twenty eight is equal to ten, तो ट्रांसपोजिंग मेथड सेम आपका यूज करना है, ट्वेंटी एट को इस तरफ लाना है, तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट को दूसरे तरफ लेने में ट्वेंटी एट को हमको इस तरफ लेना है, तो यहाँ प्लस साइन है, माइनस हो जाएगा, तो five t is equal to ten minus twenty eight, तो टेन माइनस ट्वेंटी एट कितना है, टेन माइनस ट्वेंटी एट है minus eighteen, okay, minus eighteen, okay. तो आपको यहाँ लिखना है by using, by using transposing method, transposing, मैं इसको आराम से लिख देता हूँ, transposing, okay, transposing method, method five t is equal to ten minus twenty eight is equal to minus eighteen. Next क्या करना है, divide five to both side of the equation, okay, both side of the equation. तो फिर क्या हो जाएगा, फाइव डिवाइडेड बाई फाइव, ओके, तो टी तो रहेगा ही, तो minus eighteen divided by five, okay, तो फाइव फाइव तो ऐसे ही कट जाएगा, तो eight t is equal to minus eighteen by five, okay, t is equal to minus eighteen by five. तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, ओके। तो फाइनली क्या निकला है, t is equal to eighteen by five. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी सेम टाइप है, कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको, पहले सेम लिखना है by using transposing method, a by five is equal to two minus three, कितना है माइनस वन, ओके। फिर आपको क्या लिखना है, पहले लिखना है बाय यूजिंग ट्रांसपोजिंग मेथड, फिर क्या लिखना है, multiply, multiply five to both side of the equation, okay. क्यों, क्योंकि इसको अभी आपको न्यूट्रलाइज करना है। इसको आप किस तरह से लिखेंगे, ए बाई फाइव मतलब वन बाई फाइव।
A is equal to minus one. तो अभी आप इसमें फाइव मल्टीप्लाई कर दिए दोनों साइड, तो क्या निकला, यहाँ माइनस फाइव हो गया, यहाँ क्या निकला, ये फाइव फाइव आपस में कट गया, वन हो गया, यहाँ तो फाइव हो जाएगा ना, फाइव फाइव बाई कट गया आपस में, ठीक है, तो बच गया a, a is equal to minus five, okay, a is equal to minus five. तो ये आखिरी वाला मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, सेम है, यहाँ भी सेम है, इस तरह से ए बाई फाइव है, यहाँ क्यू बाई फोर है, और यहाँ प्लस सेवन है, यहाँ भी वही था, प्लस थ्री था, ओके। तो same by using transposing method, पहले आप सेवन को इस तरफ लेंगे माइनस साइन के साथ, ठीक है, फिर मल्टीप्लाई फोर, फोर करने से क्यू रह जाएगा, और इधर भी आपका माइनस सेवन करने से कितना हो रहा है इधर, minus two, minus two multiplied by four, okay, multiplied by four, ठीक है, और कुछ नहीं है, तो कितना हो रहा है ये माइनस एट, तो Q is equal to minus eight, बहुत ईजी है ये, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कुछ नेक्स्ट और आगे का solutions के साथ। तो टिल देन गुड बाय, और इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और अपने दोस्तों को ज़रूर बताइए।